नमस्कार दोस्तों, गांव सिरसपुर में ये मंदिर का निर्माण पूरा हो चुका है। आज इसमें मूर्ति स्थापना होगी। शिवरात्रि का अच्छा दिन है और इसका कार्य पंडित जी देवेंद्र भाई द्वारा और इनके साथियों द्वारा किया गया है। और अब गांव की परिक्रमा के लिए तैयारी हो रही है, जो कि इस गाड़ी से निकलेगी। और इस गाड़ी में कुछ बच्चे बैठे हैं जो भगवान जी की मूर्ति उनकी गोद में रखी गई है। इनमें श्री राम दरबार है और राधे कृष्ण भगवान जी की मूर्ति है, हनुमान जी की मूर्ति है और शिव परिवार है। फिर यहाँ से ये गाड़ी निकलेगी और यज्ञ के बाद कलश यात्रा की तैयारी है। अब कलश यात्रा और मूर्तियों की जो गाड़ी है वो गांव की परिक्रमा होगी और कलश यात्रा और परिक्रमा पूरी होने के बाद, एक साथ पूरी होने के बाद फिर ये वापस मंदिर में आएंगे और मंदिर में आने के बाद फिर यहाँ मूर्ति स्थापना की जाएगी। मूर्ति स्थापना का कार्य संपूर्ण होने के बाद अब हनुमान जी पर चोला चढ़ाया जाएगा और चोला चढ़ाने के बाद फिर अ, मंदिर की सफाई होगी और मंदिर की सफाई होने के बाद कल अ, पूरे विधि विधान से यहाँ पूजा संपूर्ण होने के बाद और आज रात का जागरण संपूर्ण होने के बाद कल यहाँ अ, भंडारा रखा गया है। तो मैं सभी गांव वासियों से निवेदन करूँगा कि हमारे भंडारे में बारह बजे आए और प्रसाद ग्रहण करें। जय हिंद, जय।